नमस्कार दर्सकों आज हम समश्टी अर्षचास्त्र के पहले अध्याय समश्टी अर्षचास्त्र का परिचय पढ़ेंगें समश्टी अर्षचास्त्र की उत्पत्ति अर्थ सास्त्र में समस्टी अर्थ सास्त्र का प्रारंब जॉन मेनार्ड कीन्स की देन मानी जाती है कीन्स द्वारा 1936 में लिखी गई पुस्तक The General Theory of Employment, Interest and Money में इस बात की चर्चा की गई है कि सभी आर्थिक चर ना केवल एक दूसरे से संबंधित हैं वरन एक दूसरे से ससक्त रूप से जुड़े हुए हैं किसी एक आर्थिक चर में परिवर्तन होने पर अन्य चरों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है इससे पहले अर्थ सास्तर में व्यष्ठी वादी दिष्ठी कोण ही देखने को मिलता था जिसमें व्यक्तिगत आर्थिक चरों के व्यवहारों का विसलेशन किया जाता था और विभिन आर्थिक चरों को एक दूसरे से स्वतंत्र माना जाता था किन्तु कीन्स द्वारा 1930 की वैस्विक मंदी का जब विसलेशन किया गया तो यह माना गया कि सभी आर्थिक निकाए एक दूसरे से ना केवल ससक्त रूप से जुड़े हुए हैं बलकि एक दूसरे पर निर्भर भी हैं अर्थ सास्र के जनक एडम स्मित की प्रसिद्ध पुस्तक एन इंक्वारी इंटू दा नेचर एंड कॉजेज आफ वेल्थ आफ नेशन्स जो 1776 में प्रकाशित हुई थी में भी एडम स्मित इस बात का विसलेशन किया है जिसे उनका समश्टी वादी द्रिष्टिकोर कहा जा सकता है समश्टी अर्थ सास्त्र के संबंध में अर्थ सास्त्री लियो वालरा द्वारा भी यह प्रतिपादित किया गया है कि एक बाजार में होने वाले परिवर्तनों का प्रभाव दूसरे बाजारों पर इस पश्ट रूप से पढ़ता है स्रम बाजार, पुझी बाजार और मुद्रा बाजार इनमें से यदि किसी भी एक बाजार में किसी प्रकार का असंतुलन उत्पन होता है तो उसका प्रभाव अन्य दोनो बाजारों पर भी देखने को मिलता है जब हम सभी आर्थिक निकायों का विसलेशन एक साथ करते हैं तो इसे समश्ठी अर्शेसास्तर का छेतर माना जाता है यदि किसी छेतर में किसी प्रकार का परिवर्तन होता है तो उसका प्रभाव उद्योग छेतर पर भी पढ़ता है इसी प्रकार उद्योग छेतर पर पढ़ने वाले परिवर्तनों का प्रभाव क्रिसी छेतर में देखने को मिलता है मंदी की रसा में उत्पादक एवं निवेशक अपनी आर्थिक क्रियाओं की गती को धीमा कर देते हैं जिससे मंदी कम होने की बजाए बढ़ना सुरू हो जाती है एक पूंजीवादी प्रणाली में ऐसी इस्थिती में भी सरकार का किसी प्रकार का हस्तक्षेब अर्थ व्योस्था में देखने को नहीं मिलता है जबकि कीन्स द्वारा ऐसी इस्थिती में जबकि निजी छेत्र द्वारा आर्थी क्रियाओं को अधिक बल अत्वा गती ना मिल रहा हो तब सरकार का दाइत्व है की सरकारी निवेस द्वारा मंदी को दूर करने का प्रयास किया जाए कीन्स ऐसे पहले अर्शास्त्री थे जिन्होंने आर्थी क्रियाओं में सरकार के हस्तक्षेप को आवश्यक माना था सरकार द्वारा मंदी की स्थिती में जबकि आय, उत्पादन एवं रोजगार सब कुछ मंद होने लगता है ऐसी स्थिती में सरकार के हस्तक्षेप द्वारा ही मंदी को दूर किया जा सकता है किन्स का इस पश्ट रूप से ऐसा मानना था कि बीना सरकारी हस्तक्षेप के मंदी को दूर नहीं किया जा सकता है समश्टी अर्थसास्त्र की संकल्पना समश्टी सब्द की उत्पत्ती ग्रीग भासा के मैक्रो से हुई है जिसका अर्थ है समग्र जब समपूर्ण अर्थव्योस्था को एक अर्थी की काई की रूप में देखा जाता है तो इसे समश्टी अर्थव्योस्था का विसेचेत माना जाता है जैसे राष्ट्री आय, राष्ट्री बचत, राष्ट्री निवेस, इत्यादी यदि हम किसी देश की अर्थिवस्था को संपूर्ण रूप से देखें तो हम पाएंगे कि अर्थिवस्था में सभी वस्तूओं और सेवाओं के निर्गत के चरों में एक साथ संचरण की प्रकृति होती है उदाहरण के लिए यदि खाध्यानों के निर्गत में वृध्धी होती है तो आम तौर पर और जोगिक वस्तूओं का मीटर भी बढ़ता है और जोगिक वस्तूओं में विभिन प्रकार की वस्तूओं के निर्गत में एक साथ बढ़ने या घटने की प्रवित्ती होती है जिस प्रकार से वस्तूओं और सेवाओं की कीमतों में एक साथ बढ़ने या घटने की प्रवित्ती होती है उसी प्रकार से हम उत्पादन इकाईयों में भी रोजगार के अस्तर को एक साथ बढ़ते या घटते हुए देख सकते हैं यदि किसी अर्थव्योस्था में हम उत्पादन, रोजगार एवं कीमत को एक दूसरे से संबंधित करके देखें तो संपूर्ण अर्थव्योस्था का विसलेशन करना आसान हो जाता है 1929 की महामंदी और उसके बाद के वर्सों में देखा गया की यूरोप और उत्तरी अमेरिका के देशों में रोजगार और निर्गत के अस्तरों में भारी गिरावट आई जिसका प्रभाव दुनिया के अन देशों पर भी पड़ा बाजार में वस्तूओं की मांग कम थी और कई कार खाने बेकार पड़े थे स्रमिकों को काम से निकाल दिया गया था सैयुक्त राज अमेरिका में समस्त निर्गत के लगभग 10 प्रजशत की गिरावट आई इन घटनाओं ने अर्थिसास्तियों को नय तरीके से अर्थ व्यवस्ता के प्रकार के संबंध में सोचने को प्रेरित किया आर्थिक एजेंट अत्वा आर्थिक चर्प ऐसे आर्थिक इकाईउं को कहा जाता है जो आर्थिक निर्णे लेते हैं वह भोक्ता, उत्पादक, अथ्वा निवेसक हो सकते हैं व्यष्टी एवं समश्टी अर्थ सास्त्र में अंतर व्यष्टी एवं समश्टी अर्थ सास्त्र एक दूसरे से इस अर्थ में भिन्न है कि व्यष्टी अर्थ सास्त्र का अध्ययन छेत्र व्यक्तिगत होता है जब किसी आर्थिक चरों का विसलेशन व्यक्तिगत इकाई की रूप में किया जाता है तो इसे व्यष्टी अर्थ सास्त्र का विसेवस्तु माना जाता है जैसे व्यक्तिगत आय, व्यक्तिगत बचत एवं व्यक्तिगत निवेश आदी जैसे ही इन चरों का विसलेशन समगर रूप से किया जाए तो इसे समश्टी अर्थसास्त्र का विशय माना जाता है जैसे राश्ट्री आय, राश्ट्री बचत, राश्ट्री निवेस, इत्यादी व्याष्टिवादी विसलेशन का आकार सूश्म होता है जबकि समश्टिवादी विसलेशन का आकार ब्रिहद होता है अर्थ विवस्था के अनेक छेत्रों को एक साथ विसलेशन में सामिल करते हैं तो विसलेशन की यह पद्यती समझ्टी अर्थे सास्त्र का छेत्र बन जाती है अर्थे सास्त्र में विभिन्य अर्थिक रियाएं जैसे उत्पादन, उब्होग, वित्रण, एवं निवेश, आदी चरों का जब हम विसलेशन करते हैं तो विसलेशन की दो तक्निकी हो सकती है चरूं का विसलेशन या तो व्यस्टी अस्तर पे किया जाए अथवा समस्टी अस्तर पे जैसे अगर हम जंगल में किसी एक विक्ष का विसलेशन करें तो या व्यस्टी अर्थसास्तर का विसेचेत्र माना जाएगा लेकिन जब हम जंगल में लगे सभी विक्षों का एक सात्वी सिसर्ण करें तो इसे हम समश्टी अर्थसास्त्र के अंतरगत रखेंगे आर्थिक इकाईयों की पारस्परिक निर्भरता किसी भी अर्थवस्था में उत्पादन के विभिन्य छेत्र होते हैं जैसे क्रिसी उद्योग एवं सेवा या तीनों ही छेत्र एक दूसरे पर ना केवल निर्भर होते हैं बलकि एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं क्रिसी छेत्र में होने वाले परिवर्तनों का प्रभाव निश्चेत रूप से उद्योग छेत्र पर देखने को मिलता है आर्थिक विसलेसर्ण दोनों ही छेत्रों के विभिन चरों का एक साथ विसलेसर्ण करता है जिससे संपूर्ण अर्थ व्योस्था का समगर विसलेसर्ण होता है एडम इसमिर द्वारा भी विभिन आर्थिक चरों की पारिस्परिक निर्भरता की बाद स्विकारी गई है उभ्भोग और उत्पादन एक दूसरे से अंतर संबंधित हैं यदि उभ्भोग की प्रवित्ती में परिवर्तन होगा तो निश्चित रूप से उसका प्रभाव उत्पादन पर भी पड़ेगा और अगर उत्पादन पर प्रभाव पड़ेगा तो निश्चित रूप से निवेश के मूल में भी परिवर्तन होगा आर्थिक प्रणालियां आर्थिक प्रणालियों के अंतरगत मुख्य रूप से पूंजी वादी आर्थिक प्रणाली एवं समाजवादी प्रणाली का अनुसरण विभिन्य देशों द्वारा किया जाता है पूंजी बादी प्रणाली में उत्पादन, उभ्भोग, निवेश, एवं वित्रण जैसी आर्थिक रियाएं निजी छेत्रों द्वारा संचालित होती है किस छेत्र में कितना उत्पादन करना है, किन वस्तों का उत्पादन करना है, इसका निर्णे निजी छेत्रों द्वारा किया जाता है इस प्रणाली में उत्पादन के साधनों पर निजी छेत्रों का स्वामित होता है निजी छेत लाब आधारित आर्थिक निर्णे लेते हैं, जिस छेतर में उत्पादन करने पर उन्हें लाब मिलने की संभावना होती है, उनके द्वारा निवेस का निर्णे ऐसे छेतरों के लिए किया जाता है यहां सामाजी कल्याण की भावना देखने को नहीं मिलती है वहां निजी स्वार्थ अथ्वा लाब की कोई गुंजाइस नहीं होती है पूंजी वादी आर्थिक प्रणाली में उत्पादन प्रक्रिया में स्रम एवं पूंजी के अनुपातों पर अगर प्रकाश डाला जाए तो यह देखा जाता है कि इन देसों में पूंजी को स्रम के ऊपर अधिक वरिता दी जाती है वहां उत्पादन प्रक्रिया में पूंजी का अधिक प्रयोग किया जाता है जिसकी वज़ा से स्रम को रोजगार की उपलब्दता अथवा औसर कम हो जाते हैं वहीं दूसरी और समाजवादी प्रणाली में पूंजी के अस्थान पर स्रम को अधिक महत्व दिया जाता है अत्वा वरिता दी जाती है जिससे रोजगार की उपलब्धता अत्वा औसर भी तुलनात्मक रूप से अधिक होते हैं भूमी पूंजी एवम स्रम उत्पादन के महत्पूर साधन है और इन संसाधनों का उपयोग उत्पादन के लिए किया जाता है उत्पादन करने के बाद उद्यमी उत्पादन को बाजार में भेशते हैं इससे प्राप्त मुद्रा को संप्राप्ती कहते हैं संप्राप्ति का कुछ अंच भूमी को उसके उप्योग के लिए विसेश रूप से रदान किया जाता है इसी प्रकार कुछ अंच पूंजी को ब्याज के रूप में और स्रम को मजदूरी दी जाती है इस आयका उप्योग उत्पादक आगे नई मसीने लगाने के लिए करते हैं जिससे उत्पादन का विस्तार होता है समश्टी आर्थिक प्रणाली के अंतरगत सरकारों द्वारा इस बात को भी ध्यान में रखा जाता है कि उत्पादन की ऐसी तक्निकी उप्योग में लाई जाए जिससे ना केवल उत्पादन बढ़े वरन स्रम को परयाप्त दूरुप से रोजगार भी उपलब्ध हो यदि केवल उत्पादन पर ध्यान दें तो या व्यश्टी अर्थिसास्त्र अथवा व्यक्तिगत प्रणाली पर आधारित निर्णे होगा दूसरी ओर अगर हम उत्पादन के साथ साथ रोजगार पर भी ध्यान दें अथवा बेरोजगारी की समस्या पर भी ध्यान दें तो समश्टिवादी दिश्टिकोर्ण रखना होगा इस संबंध में समश्टि आर्थिक विसलेशन की महत्ता और बढ़ जाती है इसमें स्रम बाजार, पूझी बाजारों एवं मुद्रा बाजार के संतुलन को एक साथ विसलेशन किया जाता है समश्टि अर्थिसास्त्र का विसय छेत्र समश्टी अर्ष सास्त्र के अंतरगत ना केवल विभिन्य आर्थिक निकायों के वेवहारों का एक साथ विसलेशन किया जाता है बलकि उनकी पारस्परिक निर्भरता एवं उनके अंतर संबंधों का विसलेशन किया जाता है आय, उत्पादन, रोजगार, मुद्रा इस्फीती, बैंकिंग, अंतर राश्टी व्यापार एवं भुक्तान संतुलन, आदी काविसलेशन, समश्टी अर्चसास्त्र काविसे वस्तु रहा है उभुक्ता एवं उत्पादक बाजार की दो प्रमुख आर्थिक इकाईयां मानी जाती हैं, जिनके द्वारा विभिन प्रकार के आर्थिक विवहार किये जाते हैं दोनों के आर्थिक हित एवं आर्थिक उद्देश अलग-अलग होते हैं बाजार संतुलन अकेले क्रेता अत्वा अकेले विक्रेता के विसलेशन से संभव नहीं होता है इसके लिए दोनों का एक साथ विसलेशन किया जाता है अर्थ विवस्था में मांग एवं पूर्ती दो अलग-अलग आर्थिक इकाईयों के विवहारों को दरसाती है जहां मांग का संबन उभोकता से है वहीं पूर्ती का संबन उत्पादक से है बाजार एक ऐसा स्थान है जहां दोनों ही आर्थिक इकाईया अपने अपने आर्थिक विभारों को मूर्त रूप देती है इन दोनों में पारस्परिक निर्भरता को स्वीकार किया जाता है उभोकता एवं उत्पादक को अलग-अलग रखकर उनके आर्थिक विवहारों का विसलेशन करके संपूर्ण बाजार के संतुलन को नहीं प्राप्त किया जा सकता है किसी भी अर्थ विवस्था में आय, उत्पादन एवं रोजगार आदी का निर्धारन करने के लिए संपूर्थि आर्थिक विसलेशन का प्रियोग किया जाता है राष्ट्रियाय का ऐसा कौन सा अस्तर होगा जिस पर अर्थ विवस्था में पूर्ण रोजगार की स्थिती देखने को मिलेगी इसके अत्रिक्त बेरोजगारी, मुद्राइस्पीती, गरीबी, भुकतान सेस, आदी आर्थिक समस्याओं का विसलेशन समस्टी अर्थ सास्तर के महत्त को बढ़ा देता है सरकार द्वारा क्या किया जाए, अत्वा क्या किया जाना चाहिए यह निर्णय समस्टी आर्थिक विसलेशन के बाद ही लिया जा सकता है नीतिकारों द्वारा योजना बनाते समय विभिन्य छेत्रों के विकास के लिए कौन सी नीति प्रभावी होगी, मुद्रा की आपूर्ती केंद्रिय बैंक द्वारा कितनी होनी चाहिए, वालिज बैंकों द्वारा विभिन्य आर्थिक रियाओं के लिए कितना उधार देना चाहिए इत्यादी महत्पूर्ण विस्यों पर निर्णय लेने में समझ्टी अर्शास्त्र का महत्व बढ़ जाता है धन्यवाद थाता है